नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले स्वागत है आप सभी को आपके अपने इस प्यारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे LNMU degree part 2 के वैसे छात्रों के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के ऊपर जिनका सब्सिडरी में फिजिक्स है, और वो मुझे कमेंट करके कह रहे थे, बता रहे थे कि सर हम लोगों का एग्जाम्स नज़दीक आ चुका है, तो आप फिजिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता दीजिए ताकि मैं अपने एग्जाम्स में अच्छा अंक प्राप्त कर सकूं। तो मैंने आप लोगों का अधिक कमेंट देखा तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको सैंपल के तौर पर बता दिया जाए और ये भी बता दिया जाए कि आप लोगों के लिए जो गेस्ट पेपर उपयोगी होंगे वो कौन से गेस्ट पेपर होंगे, क्योंकि आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आया और मैं रिप्लाई नहीं दूँ ये और इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाऊँ तो ये हो नहीं सकता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से मैं सभी सब्जेक्ट का कुछ सिंपल बताऊंगा। ये हमारे पास जो गेस्ट पेपर है वो रेखा प्रकाशन का गेस्ट पेपर है, आपको मार्केट में बीस से तीस रुपया में, तीस से चालीस रुपया में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देखिए आपको जो क्वेश्चन इसमें दिया गया है, सबसे पहले choose the correct answer from the following, नीचे के जो करेक्ट आंसर होंगे आपके क्वेश्चन का उसे चूज करना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं कि लैप्लास इक्वेशन is, तो लैप्लास इक्वेशन आप लोग पढ़े होंगे तो इसका फॉर्मूला आपको पता होगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन थ्री नंबर, जिसमें है डेल स्क्वायर फाई बराबर माइनस रो बाय इप्सिलन। तो इसका सही आंसर ऑप्शन जो थ्री है वो हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है the relation among vector D, vector P and vector E of an electric field in a dielectric is. तो इसका जो सही आंसर होगा आप लोगों को यहाँ पे मैं ऑप्शन दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से ये ऑप्शन भी याद रहे, ठीक है। तो इसका सही आंसर आप लोग देख सकते हैं ऑप्शन दो नंबर दिया गया है, अर्थात वेक्टर डी बराबर epsilon zero into E vector plus P vector, ठीक है। तो दो नंबर जो इसका आंसर है वो सही है, ठीक है। इसके बाद तीसरे नंबर क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं और तीसरा नंबर क्वेश्चन बहुत सुंदर क्वेश्चन है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे इसे अच्छे से पढ़िए, ठीक है। हम पढ़ के सुना देते हैं, आप लोगों को इसका आंसर भी बता देते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं the energy density in a magnetic field of intensity H is given by. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो एच का जो है इंटेंसिटी पूछ रहा है, तो इंटेंसिटी इसका क्या होगा, तो आप लोग याद रखेंगे ये इसका जो सही आंसर होगा वो हाफ म्यू एच स्क्वायर, ठीक है, हाफ म्यू एच स्क्वायर जो कि यहाँ पे है तीसरा नंबर में, ये सही आंसर, ठीक है। इसका जो ऑप्शन है ना, ये दो ऑप्शन, दो ऑप्शन अगले पेज में दे दिया गया है, इसीलिए मैंने सोचा कि यहाँ पे जगह खाली था तो यहाँ पे चिपका देते हैं, नहीं अच्छा रहेगा। के बाद चौथा नंबर क्वेश्चन है और बहुत सुंदर क्वेश्चन है कि द यूनिट ऑफ रिलक्टेंस, तो रिलक्टेंस का जो यूनिट होता है वो एम्पियर होता है, जो कि ऑप्शन दो में है, ठीक है, सही आंसर है एम्पियर, ठीक है। इसके बाद पांचवा नंबर क्वेश्चन है और बहुत सुंदर क्वेश्चन है, in a electromagnetic wave power is transmitted. तो इसका जो सही आंसर होगा आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन फोर में दिया गया है कि इन अ डायरेक्शन perpendicular to both the electric and magnetic field. तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। ठीक है, इसके बाद सिक्स नंबर क्वेश्चन है, two lights sources are said to be coherent when both produce waves of the same. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा उसके बराबर, तो आप लोगों को यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन फोर सही आंसर दिया गया है कि wavelength but having a constant phase difference. तो इसका ऑप्शन फोर सही आंसर है। ठीक है, इसके बाद देखिए, और ये क्वेश्चन जो है आपको आगे वाला क्वेश्चन जो सात नंबर क्वेश्चन है बहुत सुंदर देखने को मिल रहा है। ठीक है, यहाँ पे क्या है कि थॉमसन कोफिशिएंट, तो थॉमसन का कोफिशिएंट क्या होगा, तो इसका सही आंसर है यहाँ पे देख सकते हैं कि कैन आइदर बी पॉजिटिव और निगेटिव। ठीक है, ये थॉमसन है, थॉमसन का कोफिशिएंट क्या हो सकता है, या तो वो पॉजिटिव हो सकता है या निगेटिव हो सकता है। ठीक है, तो अगले क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। इसके बाद आठ नंबर क्वेश्चन, और देख सकते हैं कि बहुत सुंदर क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, इसे आपको सोल्व करके ही बनाना पड़ेगा, लेकिन मैं यहाँ पे सोल्व नहीं करूंगा क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन पढ़ते हैं, आंसर बताते हैं। तो if a condenser of capacity one mu F is connected with an inductance of ten mu H, then the natural frequency of the circuit is. तो इसका सही आंसर इसमें दिया गया ऑप्शन दो, अर्थात यहाँ पे वन फाइव नाइन वन हेक्टिकर। ठीक है,
इसके बाद नाइन नंबर क्वेश्चन है और ये भी बहुत सुंदर क्वेश्चन है। The galvanometer which is use for the determination of mutual inductance between two coils is. तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर, जो कि ऑप्शन वन में है। तो आप लोगों को ये चीज़ याद रखना है।
इसके बाद दस नंबर क्वेश्चन, और ये भी क्वेश्चन आप लोगों को फॉर्मूला के हिसाब से ही याद रखना पड़ेगा कि if theta is the phase angle between the current and voltage in a circuit the power factor is equal to. तो इसका सही आंसर यहाँ पे दिया गया है कॉस थीटा। जी हाँ, कॉस थीटा यहाँ पे दिया गया है, तो आप लोग याद रखेंगे कॉस थीटा। इसके बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चन, और सुंदर क्वेश्चन देखने को लग रहा है, तो आप लोगों को मैं पहले पढ़ करके सुनाता हूँ। इसके बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चन, और बहुत सुंदर क्वेश्चन दिया गया है कि a point charge is placed inside an insulated conducting sphere when the force between the charge and conducting sphere is. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री में दिया गया है, अर्थात आइदर रिपल्सिव एंड अट्रैक्टिव। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। इसके बाद अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। The dimension of the potentials are same as the of. तो इसका ऑप्शन यहाँ पे वर्क दिया गया है, और दूसरे में देख लेते हैं, दूसरे पेज में और ऑप्शन दिया गया है, वर्क दिया गया है। इसके बाद जो है यहाँ पे electric field per unit charge दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे वर्क पर यूनिट चार्ज दिया गया है, फोर्स पर यूनिट चार्ज दिया गया है। तो ऑप्शन जो इसका सही आंसर है वो आप लोग थ्री देख सकते हैं, अर्थात वर्क पर यूनिट चार्ज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वर्क पर यूनिट चार्ज।
इसके बाद तेरह नंबर क्वेश्चन है और बहुत सुंदर क्वेश्चन है कि बोर मैग्नेटन इज, तो यहाँ पे ब्रैकेट में जो है mu E is the electron man है, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन दिया गया है आप लोग देख सकते हैं, चार ऑप्शन दिया गया है जिसमें सही आंसर ऑप्शन दो का दिया गया है, अर्थात ई एच दिया गया है, इसके बाद बाय में दिया गया है फोर पाई म्यू ई, ठीक है। तो ये सही आंसर है, आप लोगों को याद रखना है। इसके बाद चौदह नंबर क्वेश्चन है और बहुत सुंदर क्वेश्चन है कि the period of isolation of the charge in a circuit containing inductance and capacitance to which an alternating current is apply is equal to, तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो मैंने आप लोगों को पहले भी बता दिए और यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका थ्री नंबर है, अर्थात two pi by root under L C, तो आप लोग याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन और ये बहुत सुंदर क्वेश्चन है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं कि a resonance circuit impedance is, तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा प्योरली इंडक्टिव। जी हाँ दोस्तों, याद रखेंगे यहाँ पे जब पूछे कि ए रिसोनेंस सर्किट इम्पीडेंसी इज, तो यहाँ पे आप लोग याद रखेंगे प्योरली इंडक्टिव। इसके बाद सोलह नंबर क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग सोलह नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं कि in nuclear reactions the physical quantity that is not conserved is, इसका सही आंसर ऑप्शन वन दिया गया है, अर्थात एंगुलर मोमेंटम, तो ऑप्शन वन का सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और सत्रह नंबर क्वेश्चन बताते हैं, interference fringes can be obtained by, तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फोर में दिया गया है ऑप्शन फोर कि neither the division of wave front nor the division of amplitude, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर जो कि यहाँ पे है, ठीक। इसके बाद अट्ठारह नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं कि laser is a device to produce, तो ये लेजर के बारे में आप लोगों को अच्छी तरह से पता होगा, एक्सरे वायरे। तो यहाँ पे आप लोगों का जो आंसर दिया गया है वो थ्री दिया गया है कि B beam of intensity white light, ठीक है, इसका सही आंसर ये है। इसके बाद उन्नीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है the rotational and vibrational spectra of a gas generalise in, इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो यहाँ पे थ्री दिया गया है, आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पे थ्री दिया गया है आंसर, अर्थात ये हो जाएगा अर्थात the ultra voltage region, ultra voltage region. इसके बाद बीस नंबर क्वेश्चन और इस पार्ट का मैं अंतिम क्वेश्चन बता रहा हूँ, तो आप लोगों को इससे ज़्यादा क्वेश्चन चाहिए ना तो आप गेस पेपर खरीद लीजिए, जो कि तीस से चालीस रुपया में आपको मार्केट में मिल जाएगा रेखा प्रकाशन का, ठीक है।
The direction of propagation of electromagnetic wave is, तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो आप लोगों का ऑप्शन वन तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लेकिन टू थ्री फोर के लिए इधर आना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि टू भी दिया गया, थ्री भी दिया गया और फोर भी दिया गया, लेकिन आंसर जो है वो सही है वन। तो आपका आंसर तो वही सही हो जाएगा जो कि यहाँ पे है, जो आप लोग देख सकते हैं perpendicular to E and H, ये सही आंसर आपका हो जाएगा। तो I hope कि आप लोगों को जितना भी क्वेश्चन बताए हैं आपको समझ में आ गया होगा कि रेखा प्रकाशन में किस तरह से क्वेश्चन दिए गए हैं और आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। मेरे हिसाब से तो ये गेस पेपर अच्छा लगा और आप लोगों को कैसा लगता है ये मुझे कमेंट करके बताइएगा। बाकी ये जो है आप लोगों को मैं बता दूं कि बहुत अच्छे तरह से गेस पेपर में क्वेश्चन इंक्लूड किया है। आप लोगों को मैं पूरा तो नहीं बता सकता हूं क्योंकि बहुत कम समय बचा गया है। और आप यहाँ पर देखिए टोटल दो सौ अड़तीस दिया गया है फिजिक्स सब्सिडरी के लिए, और आपको पता है सौ क्वेश्चन पूछेगा जिसमें से हमें आंसर देना है मात्र पचहत्तर अस्सी क्वेश्चन का, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।